अगर आप नया मकान बना रहे हैं या यूं कहे आप कोई इमारत का निर्माण कर रहे हैं किसी नई जगह पे या आपके अपने ही ज़मीन पर, तब आप इस गोमती चक्र का प्रयोग अवश्य करें। वास्तु दोष का निवारण हेतु गोमती चक्र बहुत ही शुभ माना जाता है। आपको पता है गोमती चक्र क्या होता है? गोमती नदी में मिलने वाले ये गोमती चक्र होते हैं। इसे सुदर्शन चक्र भी कहा जाता है, जिसके एक तरफ सुदर्शन का निशान है, आप देख रहे होंगे। इसके कई फायदे हैं या यूं कहें कई लाभ हैं। वास्तु के निवारण हेतु जब आप बिल्डिंग का निर्माण कर रहे हैं तब आप इस तरह के ग्यारह गोमती चक्र लीजिए, उनका विधिवत पूजन कीजिए, इनको सिंदूर वगैरह टिक करके बाकायदा आपके इष्ट मंत्र का या यूं कहे धन्वंतरी का या माँ लक्ष्मी का दस माला जाप करें और इनको अभिमंत्रित करें। दस नहीं ग्यारह करें, क्योंकि आपने ग्यारह गोमती चक्र लिए हैं, मैंने गलती कर दी। तो इनको आप अभिमंत्रित करें, इससे इनमें शक्तियाँ जागृत होगी और बिल्डिंग के फाउंडेशन में इनको स्थापित कर दें। इससे वहाँ पे किसी भी नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव नहीं होगा और हर तरह के वास्तु दोष का निवारण हो सकता है। यही कारण है आप अगर किसी भी नए निर्माण का आरंभ करें तो गोमती चक्र को अभिमंत्रित करके स्थापित अवश्य करें। इससे आपका जीवन मंगलमय होगा और वह स्थान दोष मुक्त हो जाएगा।